Hello friends, आज मैं linear equation in one variable class 8 exercise 2.6 का question number 1 बता रहे हैं, इसे पहली वाली सारी exercise solve मैं कर चुक हूँ, अगर आपको problem है तो please वहाँ से देखें और कम से कम अपने एक friend के साथ जरूर share करें, देखें हैं, 8x-3 upon 3x equals to 2, हम क्या करेंगे, देखो, एक side तो यहां पर fraction है, एक side number, तो हम यह जो 3x है, इसको हम ले जाएंगे right hand side पे, ठीक है, यहां पर यह division में, तो हाँ पर किसम हो जाएगा, multiplication हो, तो मैं लिखा 8x-3 equals to 2 into 3x, ठीक है, अब क्या हो गया, 8x-3 equals to 3, जा 6, तो यह हो गया 6x, अब हम क्या करेंगे, 6x को हम ले जाएंगे left hand side पे, ठीक है, क्यों कि धर 8x है, तो जब हम इसको left hand side पे लेके जाएंगे, तो minus का हो जाएगा, side change मतलब sign change, ठीक है, 6x, अब इस 3 को हम ले जाएंगे, जो constant 3 है, इसको हम ले जाएंगे right hand side पे, तो किसका हो जाएगा, plus का हो जाएगा, side change मतलब sign change, ठीक है, 8x-6x को minus करोगे तो कितना application में तो इसकी side change करेंगे तो किसमें चला जाएगा division में चला जाएगा है ना तो आपका answer क्या हो गया x की value हो गई 3 by 2 अगर आपको समझा रहा है please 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 like share subscribe जरूर करें और follow करना बिल्कुल भी ना भूने है